जलवायु परिवर्तन की वजह से एशिया के 16 देशों में गंभीर संकट मंडरा रहा है। आने वाले समय में इस क्षेत्र में पानी और ऊर्जा की आपूर्ति पर भारी असर पड़ सकता है। जलवायु परिवर्तन का असर हिंदू कुश और हिमालय के पहाड़ों के वाटर सिस्टम पर पड़ेगा, जो एशिया के लिए चिंता की बात है। ऐसे में अगर क्षेत्रीय जल प्रवाह को बचाने के लिए कोई ठोस उपाय नहीं किए गए तो भारत समेत कई देशों में गंभीर स्थिति पैदा हो सकती है, क्योंकि एक अरब लोग यहाँ से निकलने वाली दस नदियों पर निर्भर हैं। China water risk think tank की अगुवाई में ये रिसर्च हुई है, जिसमें ये निष्कर्ष सामने आए हैं। China water risk think tank की अगुवाई में किए रिसर्च में बताया गया कि क्लाइमेट चेंज की वजह से इस क्षेत्र में पहले से ही ग्लेशियर पिघल रहे हैं। ग्लेशियर पिघलने और भयानक मौसम पहले से ही कई क्षेत्रों में गंभीर खतरे पैदा कर रहे हैं। थिंक टैंक ने इस बात पर जोर डाला है कि अगर हम उत्सर्जन में लगाम नहीं लगाएँगे तो इन सभी नदियों को गंभीर जोखिमों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि इन नदियों में पहले से ही असंवेदनशील तरीके से ऊर्जा परियोजनाओं के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया गया है, जो समस्याओं को बढ़ा रहा है। इन 10 नदियों में 16 देशों की तीन चौथाई हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट चल रहे हैं। इसके अलावा ये नदियाँ चौवालीस फीसदी कोयला आधारित पावर प्रोजेक्ट्स को भी सहायता प्रदान करती हैं। ये देश अभी भी अपनी ऊर्जा ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जीवाश्म ईंधन पर बहुत अधिक निर्भर है। रिसर्च ने कहा कि पूरे जापान को बिजली सप्लाई करने के लिए 300 गीगावाट से अधिक बिजली की ज़रूरत पड़ती है। जिन क्षेत्रों में ये नदियाँ हैं, वहाँ पानी की कमी से लोग जूझ रहे हैं। चीन की ऊर्जा क्षमता का 15 फीसदी इन्हीं नदियों से जनरेट होता है। इस क्षेत्र ने पिछले साल ही लंबे सूखे का सामना किया है, जिससे उसकी बिजली सप्लाई प्रभावित हुई है। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।